Hi guys, welcome back to my channel on Ruchi makeup artistry at blushedberry. आज मैं आपको बताने वाली हूँ half cut crease के बारे में, so stay tuned till the end.
So चलिए गाइस, आज का half cut crease session start करते हैं। पहले मैं पूरा अपना बेस तैयार करूँगी आज। जनरली मैं अपनी आईज़ पहले प्रिपेयर करती हूँ, बट आज मैं अपना बेस तैयार करूँगी। बेस तैयार करने के लिए मैंने प्राइमर लगा लिया है। मैं सिलिकॉन बेस प्राइमर का इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि मेरी स्किन सेंसिटिव है। उसके बाद मैंने एले गर्ल का फाउंडेशन अप्लाई किया है। अप्लाई करने के बाद मैंने एक डैम्प्ड ब्लेंडर की मदद से पूरे फेस पे इसको ब्लेंड कर लिया है अच्छे से। अब मैं हाईलाइट कर रही हूँ। हाईलाइटिंग के लिए मैंने कंसीलर जो है वो मेकअप रेवोल्यूशन का यूज़ किया है। अपना जो भी हाईलाइटिंग एरियाज़ होते हैं, जैसे हमारा नोज़ ब्रिज होता है, अंडर आई होता है, चिन होता है, फोरहेड होते हैं, इन सबको मैं कवर कर रही हूँ और वही सेम ब्लेंडर का इस्तेमाल करके मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी। अब मैं कॉन्टोरिंग कर रही हूँ। मैं फोरहेड को कॉन्टोर नहीं करती हूँ क्योंकि मेरा फेस जो है पियर शेप का है, इसलिए मैं जॉ लाइन को, नोज़ को और अपने चीक्स को कॉन्टोर करती हूँ। मैंने लिक्विड ब्लश का एप्लीकेशन किया है अपने फेस पे। अच्छे से ब्लेंड कर लिया है उसको मैंने ब्लेंडर से। लूज़ पाउडर से अपने आइज़ को पूरा सेट कर रही हूँ, बेक करके अपने पूरे फेस का जो जो भी मैंने मेकअप लगाया है उसको मैं सेट कर रही हूँ। Let's begin with the eyes. So eyes पे मैंने पहले ब्राउन कलर का एक ट्रांजिशन कलर लिया है, उसको मैं अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ, अच्छे से ब्लेंड करूँगी इसको मैं। अगर आप देखें मैंने एक बफिंग ब्रश का इस्तेमाल किया है इसके लिए। अच्छे से मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है। अब आउटर आई पे मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया है, उसको अच्छे से ब्लेंड किया है। देखिए मैं एक स्लांटेड वे में इसको ब्लेंड करूँगी so that it gives lifting effect to my eyes. अब मैं कट क्रीज के लिए एक फ़्लैट एप्लीकेशन ब्रश का इस्तेमाल कर रही हूँ। उसमें कंसीलर लगाया है मैंने और अपनी आधी आई को कवर किया है मैंने। बहुत ही आराम से इसको करना है क्योंकि अगर आपने थोड़ा भी हिला दिया ना पूरा मेकअप ख़राब हो जाएगा। आपको दोबारा से अपनी आईज़ दोबारा से ड्रॉ करनी पड़ेगी। बहुत ही प्यार से करना है, स्मूथली करना है, घबराना नहीं, कोई बात नहीं, गड़बड़ होगी तो ठीक है, दोबारा से कर लेंगे। देखो आईज़ ड्रॉ कर लिया है मैंने दोनों आंखों पे, दोनों आंखें आपको इक्वल नज़र आ रही होंगी। अब इसको कवर करेंगे, या तो आप ट्रांजिशन कलर का इस्तेमाल कर, कर सकते हो, लाइट कलर का।
मुझे अपनी इनर आई जो है वो लाइट चाहिए थी, इसलिए मैंने एक ट्रांसलूसेंट पाउडर का इस्तेमाल किया और उसके ऊपर अपना लाइट eyeshadow लगाया है। उसके ऊपर मैंने पिगमेंट्स भी लगाए हैं। अब अपना पूरा मेकअप को कवर कर लिया है मैंने, अंडर आई भी कवर कर ली है। अगर आपको इतने ड्रामेटिक लुक नहीं चाहिए तो आप नीचे जो काजल है वो सिंपल वे में भी लगा सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Bye bye.
Icon, man. Damn, a girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Yeah. Niggas say they run.